नागापुरकर प्रतिष्ठान चिंच भवन nagpur द्वारा आयोजित श्री पंचकृष्ण संस्कार शिविर का समापन किया गया। इस मौके पर सह्याद्री लॉन में महानुभावी महंत वासनिक तपस्विनी जी आदि बड़ी संख्या में मौजूद थे। आइए डालते हैं एक नजर। दक्षिण nagpur के अंतर्गत आने वाले बेलतरोड़ी के श्री दत्त मंदिर में कैलाशवासी आचार्य प्रवर व महंत श्री ओंकार नागापुरकर प्रतिष्ठान चींच भवन nagpur द्वारा श्री पंचकृष्ण संस्कार शिविर का आयोजन किया गया था। इस संस्कार शिविर में छोटे बच्चों को महानुभाव संप्रदाय के विचारधारा के अनुसार बच्चों को धर्म की शिक्षा दी गई थी, जिसका आज समापन बेलतरोड़ी के सह्याद्री लॉन में किया गया। इस मौके पर सह्याद्री लॉन में महानुभावी महंत वासनिक तपस्विनी के साथ-साथ राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के ईश्वर बालबुधे, दीनानाथ पडोले और सौ जयश्री भाजीपाले, अरविंद भाजीपाले, श्रीकांत शिवनकर खास तौर पर मौजूद थे। श्री न्यायबाज बाबा इन्होंने पंचकृष्ण संस्कार शिविर कार्यक्रम की सराहना की। न्यायबाज बाबा ने कहा कि महानुभाव संप्रदाय के विचारधारा के अनुसार बच्चों को धर्म की शिक्षा मिलनी चाहिए। तो वहीं परम पूजनीय पट्टाधिष्ठित महंत श्री नागापुरकर बाबा ताई चिंच भवन इन्होंने बताया कि सभी उम्र के लोगों ने, बच्चों ने सप्त व्यसनों का त्याग करना चाहिए। ईश्वर भक्त श्री गोपाल दादा नागापुरकर, श्री, श्री पंचकृष्ण आश्रम चिंच भवन वर्धा रोड nagpur, श्री अरविंद जी भाजीपाले, कृष्णा जी टाकळखेड़े इन्होंने पंचकृष्ण शिविर का शानदार आयोजन किया था। दर्शकों नमस्कार, इस समय INBCN की टीम बेलतरोड़ी के श्री दत्त मंदिर में, जहां पे, अ, प-, श्री पंचकृष्ण संस्कार शिविर का आयोजन किया गया है। बड़ी संख्या में आज यहाँ पे सभी महानुभावी बड़ी तादाद में यहाँ पे है। आखिरकार ये जो, अ, श्री पंचकृष्ण संस्कार शिविर जो है ये लेने के पीछे का क्या उद्देश्य है, आइए जानना चाहेंगे। इस समय में हमारे साथ में मकर धोकड़ा के बड़े बाबा जी न्यायबाज बाबा हमारे साथ में, उनसे जानना चाहेंगे। बाबा जी ये बताएं कि जिस तरह से आज ये जो कार्यक्रम लिया गया है कितना महत्वपूर्ण है।
श्री पंचकृष्ण बाल संस्कार शिविर ये जो कार्यक्रम है, ये महानुभाव संप्रदाय की जो विचारधारा है, उस विचारधारा के अनुसार बचपन से ही बच्चों को धर्म की शिक्षा मिलनी चाहिए और जब तक बचपन से उनको धर्म की शिक्षा नहीं मिलती तब तक धर्म उसमें दृढ़तापूर्वक और सहजता से निर्माण नहीं होता। ईश्वर के प्रति प्रेम निर्माण होना ये इस संसार में एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है। लेकिन बचपन से ही हमें बस माता पिता अब तक गोत्र स्वकीय इनके प्रति स्नेह वृद्धि होती रहती है और उसी अवस्था में ईश्वर के प्रति भी स्नेह निर्माण होना चाहिए, क्योंकि ईश्वर ही हमारी सही अर्थ में माता पिता है। त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणम त्वमेव त्वमेव सर्वं मम देव देव। ये जो।
तो आप थे आप थे न्यायवाद बाबा जिन्होंने बखबेर बेबा के साथ बात करते हुए बताया कि आध्यात्म का कितना बड़ा महत्व है। आज की इस भागदौड़ भरी जिंदगी में हर किसी को आध्यात्म की ओर आना चाहिए, क्योंकि खून खराबा और बाकी के चीज़ें तो होती रहती है, हर कोई अलग अलग राह पे चलता है, मगर परब्रह्म परमेश्वर भगवान सर्वज्ञ श्री चक्रधर स्वामी के चरणों में लीन होकर जो आध्यात्म करता है उसका जीवन कहीं ना कहीं मोक्ष की ओर भी जाता है। इस समय में हमारे साथ में नागापुर करता है परम पूज्य ने पट्टाधीश महंत, आइए उनसे भी जानना चाहेंगे। ताई ये बताए कि जिस तरह आज ये कार्यक्रम का आयोजन किया गया ये समाज के लिए कितना महत्वपूर्ण है?
कैवल्यवासी महंत श्री नागापूरकर बाबा शास्त्री यानंही ओंकार नागापूरकर प्रतिष्ठान त्याच्या गुरुच्या नावानं तीन वर्ष चिंचभवन पंचकृष्ण आश्रम इथं शिबिर घेतलेलं होतं. त्यानिमित्तानं गोपालदादा नागापूरकर त्यांनीही इथं पं शिबिर घेण्यामध्ये आलेलं आहे. त्याचा उद्देश असा आहे की लहान लेकरं जे आहेत मुलं यायनं सप्तवेशनाचा त्याग केला पाहिजे. आत्तापासून जर केला ते समोर वृद्धवयापर्यंतही परमेश्वराचं नामस्मरण त्याला करता आलं पाहिजे. ह्या उद्देशानं हा घेतलेला शिबिर आहे.
बिल्कुल, जिस तरह से बताया कि आज की जो पीढ़ी है उनको कहीं ना कहीं सही मार्ग मिलना चाहिए और आध्यात्म की तरफ इनका वो बढ़ना चाहिए। अगर यदि भविष्य में आध्यात्म बढ़ता है तो यकीनन हर चीज़ अच्छी होती है और मोक्ष की तरफ एक ही मार्ग है और वो है आध्यात्म। सह्याद्रि शिखरे रम्य मत्री अनुसूय नंदनम तम वंदे परमानंदनम श्री दत्तात्रेयम जगद्गुरु। बेलतरोड़ी के इस दत्त मंदिर से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरा, BCN news nagpur.
Studio.